Hi guys, I welcome you all in my another video of one word substitution. This is part third guys. आप लोगों के लिए पार्ट थर्ड भी आ चुका है दोस्तों। आज हम लोग बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं यार। आप लोग बने रहना, सब्सक्राइब लाइक सब कर देना, शेयर कर देना, क्योंकि इससे अच्छा आपको कहीं नहीं मिलेगा। क्योंकि थाउजेंड प्लस और जो जितना भी थंबनेल में लिखा है ये सब आपको प्रोवाइड किया जाएगा। मतलब ये है कि अगर थाउजेंड प्लस है तो थाउजेंड प्लस ही प्रोवाइड होंगे, भले ही इसके कितने भी पार्ट बन जाएँ, क्योंकि आप लोगों को वो ये सारे वो one word substitution है जो एग्ज़ाम में आ चुके हैं दोस्तों, चाहे वो किसी का भी हो, सी डी एस का हो, एस एस सी का हो, चाहे AFCAT का हो, इनमें से पूछा गया है दोस्तों। आप लोग इसको तैयार करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। हम लोग कल कहाँ पे थे? पहला क्या है हम लोगों के लिए आज, वो था स्कैंट। स्कैंट आप सबको पता है, जो अल्प होता है, थोड़ा होता है, बेयरली सफिशिएंट और एडिक्वेट, जो बहुत कम मात्रा में होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आते हैं लैकरेशन। सॉरी, लैकरेशन का मतलब होता है फाड़ना। जैसे का मतलब ये होता है डीप कट और टीयर इन स्किन और फ्लैश। किसी भी फ्लैश, किसी भी स्किन पे जब हम लोग डीप कट करते हैं तो उसको कहते हैं this is a laceration, ठीक है ना, लैकरेशन। नेक्स्ट हम लोग के सामने आता है चुहुत्स्पा। हुत्स्पा, चुहुत्स्पा कुछ भी कह सकते हो, साहसी जिसे कहते हैं, मतलब एक्सट्रीम सेल्फ कॉन्फिडेंस और ऑडेसिटी। जो ऑडेसिटी होता है, जिसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है एक्सट्रीम लेवल का, है ना, उसको चुहुत्स्पा कह सकते हैं। आप समझ रहे होंगे इसको किस हिसाब से याद किया जा सकता है, है ना। चलो नेक्स्ट है डिपिक्ट। डिपिक्ट का मतलब होता है, आपको पता है, दिस पिक्चर डिपिक्ट दिस, है ना, चित्रित करना, पोर्ट्रे इन वर्ड्स, वर्ड्स में पोर्ट्रे करना। नेक्स्ट आता है एस्क्राइब। एस्क्राइब का मतलब होता है कारण बताना। एस्क्राइब का मतलब होता है कारण बताना। यहाँ पे क्या हो जाएगा कि regard something as being due a cause, जो किसी चीज़ का एक कारण हो सके, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, tacky, T A C K Y, whip चिपा, मतलब क्या है देखते हैं, पढ़ते हैं, showing poor taste and quality, tacky taste है ना, टैकी कह सकते हैं। ओके, ये लिखा है टैकी मतलब चिपचिपा, जिसका पुअर टेस्ट होता है, क्वालिटी अच्छी नहीं होती है, थोड़ा सा बेकार सा होता है, ठीक है ना, उसके बेसिस पे कहते हैं। अभी एक हम लोगों ने ऊपर स्कैंट देखा था, ये स्कैंटिटी अलग है, ठीक है ना, स्कैंट से स्कैंग सैंक्टिटी, अच्छा ये सैंक्टिटी है, है ना, इसको हम लोग कहेंगे पवित्रता। अरे हो जाती है यार गलती कभी कभी, क्या करना। तो हम लोग इसको क्या कहेंगे, सैंक्टिटी का मतलब पवित्रता, द स्टेट और quality of being holy, sacred और सेंटी, ठीक है ना। नेक्स्ट है नेक्स्ट हम लोग के सामने आता है थियोलॉजिकल। क्या आता है? थियोलॉजिकल मतलब होता है धार्मिक। क्या होता है? धार्मिक। Relating to the study of the nature of God and religious belief, मतलब relating to the study of the nature, nature की स्टडी करना, गॉड की स्टडी करना, रिलीजियस बिलीफ, मतलब थियोलॉजी का मतलब होता है धार्मिक स्टडी, एक तरीके से कह सकते हैं। नेक्स्ट आता है ओपस। ओपस का मतलब होता है an artistic work specially one on a large scale. एक आर्टिस्टिक वर्क करना, वो भी एक लार्ज स्केल पर, उसको कहते हैं रचना करना, इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? Abolish, A B O L I S H. Abolish का मतलब होता है समाप्त करना। सबको पता है formally put and end to a system, practice और इंस्टीट्यूशन, ये तो आसान था। फिर आता है इटर्निटी। इटर्निटी का मतलब ये होता है, इटर्निटी का मतलब होता है इनफाइनाइट और अनएंडिंग टाइम। एक होता है इटिनरी, एक होता है इटर्निटी। जो इटर्निटी होता है इसमें याद कर सकते हो अनंत काल तक, अनएंडिंग टाइम तक, इनफाइनाइट तक। इटर्निटी कहते हैं ना, ई टरटरा रहे हैं, हमेशा ये टरटराते रहते हैं, इनफाइनाइट है इनका टरटराना, कभी नहीं रुकते हैं। इस तरीके से ट्रिक्स याद कर सकते हो, इटर्निटी टर्राना, इस तरीके से, ठीक है ना। नेक्स्ट है चार लतन। चार लतन का मतलब धोखेबाज। इसको कैसे याद कर सकते हो? चार लात मारना, जो धोखेबाज हो उसको चार लात मारना। A person falsely claiming to have a special knowledge और स्किल, ठीक है ना, चार लतन। नेक्स्ट क्या है, थोड़ा सा मिटा लेते हैं। इनविगोरेट। इनविगोरेट का मतलब होता है मजबूत करना, ठीक है ना। गिव स्ट्रेंथ और एनर्जी टू, स्ट्रेंथ देना और एनर्जी देना, उसको हम लोग कहेंगे इनविगोरेट। इनविगोरेट का मतलब आपने क्या समझा? मजबूत करना, ठीक है ना, गिव स्ट्रेंथ और एनर्जी टू। नेक्स्ट है डेलिबरेशन। डेलिबरेशन का मतलब होता है विवेचना करना, डेलिबरेटली मतलब स्लो और केयरफुल मूवमेंट और थॉट, डेलिबरेटली काम करना, मतलब धीरे धीरे और केयरफुली उस काम को आगे करना, चाहे वो काम हो चाहे वो थॉट हो, आपकी सोच हो, समझ हो। नेक्स्ट क्या है दोस्तों? नेक्स्ट हम लोगों का है fallow, F A double L O W, F A double L O W. Fallow का मतलब होता है बंजर या उसर, मतलब farmland ploughed and harrowed but left for a period without being sown in order to restore its fertility. मतलब ये होता है फैलोइंग होता है ना, फैलोइंग करना, फैलोइंग करना, जिसका मतलब ये होता है एक फार्म लैंड होते हैं जिनको हम लोग प्लग्ड करते हैं, उसको जोत देते हैं और उसके बाद कुछ पीरियड के लिए रख देते हैं बिना उसमें उगाई किए, ताकि उसकी फर्टिलिटी वापस से रिस्टोर हो जाए, आ जाए, ठीक है ना। आ गया ना आपको यार, लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, शेयर ज़रूर कर देना, हम बता रहे हैं बहुत फ़ायदा होने वाला है। नेक्स्ट है एपैथेटिक। एपैथेटिक का मतलब होता है उदासीन, आपथेटिक, याद कर सकते हो इस तरीके से, आपथेटिक कंडीशन है। शोइंग और फीलिंग नो इंटरेस्ट, एंथुजियाज्म और कंसर्न, किसी भी तरीके का एंथुजियाज्म इंटरेस्ट नहीं दिखाया जा रहा है, कोई कंसर्न नहीं दिखाया जा रहा है। फिर नेक्स्ट क्या आता है, ग्राफिटी। ग्राफिटी का मतलब होता है भित्ति चित्र, मतलब राइटिंग और ड्राइंग्स स्क्राइबल्ड, स्क्रैच्ड और sprayed illicitly on a wall और other surface in a public place. Graffiti भित्ति चित्र मतलब जैसे देखते हो आप लोग दीवारों पे जो आपकी राइटिंग या ड्राइंग की जाती है उसको कहते हैं। नेक्स्ट है jinx, J I N X, मनहूस, jinx. A person और thing that brings bad luck, उसको हम लोग जिन्स कहते हैं। जैसे तो हम लोग जिंक्स को याद कर सकते हैं, जिन एज अ जिन, ये एक जिन है, है ना। तो ऐसे पर्सन और ऐसी चीज़ें जो बैड लक आपका लाती हैं। नेक्स्ट आता है टैक्टाइल। टैक्टाइल का मतलब होता है स्पर्शनीय। टैक्टाइल का मतलब ये होता है ऑफ और connected with the sense of touch. Tactile का मतलब होता है जैसे हम लोग टाइल को छूते हैं ना, टक टक करके देखते हैं, तो वहाँ से याद कर सकते हैं कि सेंस ऑफ टच, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है इविक्ट। इविक्ट का मतलब ये होता है expel someone from a property specially with the support of the law. Evict निकालना, याद कर सकते हैं निकालना। इविक्ट का मतलब याद करने का तरीका ये हो सकता है कि ये विक्टिम है, इसको मैं अपने प्रॉपर्टी से हटा रहा हूँ, इसको मैं अपने प्रॉपर्टी से हटा रहा हूँ लॉ के सपोर्ट में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है देखो, bereft, B E B E R E F T, bereft का मतलब होता है वंचित करना, डेप्राइव ऑफ, डेप्राइव ऑफ और लैकिंग ऑफ समथिंग, वंचित करना, डेप्राइव ऑफ और लैकिंग ऑफ समथिंग, बेरेफ्ट कह सकते हैं ना। बेरेफ्ट का मतलब होता है, याद करने का तरीका, बेरेफ्ट, बेरेफ्ट मतलब बेयर फीट, मतलब पैर नंगे हैं, तो उसके पास चप्पल की डेप्राइव है, लैकिंग है। दोस्तों नेक्स्ट कौन सा आता है, इनकारनेट। कौन सा है, इनकारनेट। इनकारनेट मतलब अवतार लेना, और डाइटी और spirit embodied in human form, ठीक है ना। इनकारनेशन होता ना आपको, तो ये तो इजी था। फोनेटिक मतलब होता है स्वर विज्ञान, फोनेटिक होना, the study and classification of speech sound, the study and classification of speech sound, study करना, क्लासीफाई करना, स्पीच वाली जो साउंड्स होती हैं उनको, फोनेटिक जो होती हैं, थोड़ा फोन वाले उसमें साउंड से रिलेटेड होता है, स्वर विज्ञान जिसे कहते हैं, स्टडी करना उनकी। मेलनकॉली, ये तो सबको पता है, मिले नहीं छोले तो वो गुस्सा आ गए, उदास हो गए, इसका क्या ही बताएं।
ठीक है। नेक्स्ट आता है कोनोइश्योर। कोनोइश्योर क्या कहते हो इसको आप लोग? कोनोइश्योर ऐसे ही तो कहते हैं, विशेषज्ञ जो होता है, जैसे मतलब जो एक्सपर्ट होता है जज करने में, टेस्ट के मैटर पे अगर देखा जाए, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है? डिफ्यूज़। डिफ्यूज़ का मतलब होता है फैलाना। जैसे फैलाना क्या है, डिफ्यूज़ किसको कह सकते हैं? सेंट को हम लोग डिफ्यूज़ कर दिए। Spread over a wide area और between a large number of people, spread कर दिए, diffuse to lot lot of people. याद करने का तरीका ये हो सकता है, हाँ, मगर इसमें आप ये ना कंफ्यूज होना, जो डिफ्यूज़ बॉम्ब डिफ्यूज़ करते हैं वो अलग होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है होनोरेरियम। होनोरेरियम का मतलब ये होता है कि एक ऐसी पेमेंट जो प्रोफेशनल सर्विस को दी जाती है, that are rendered nominally without charge, ठीक है ना। ऐसी सर्विसेज जो वो प्रोवाइड करते हैं जिसका वो चार्ज नहीं लेते हैं। A payment given for professional services that are rendered nominally without charge, बिना चार्ज के जो अपना लोगों को प्रोवाइड करते हैं, सर्विस प्रोवाइड करते हैं बिना चार्ज के। नेक्स्ट क्या है? ट्रांसम्यूट। ट्रांसम्यूट का मतलब क्या है? ट्रांसम्यूट का, ट्रांसम्यूट का अगर हम लोग मतलब देखें तो परिवर्तित करना, ट्रांसम्यूट करना मतलब परिवर्तित करना। जैसे कि चेंज इन फॉर्म, नेचर और सब्सटेंस, किसी भी मैटर के चेंज लाना, उसके नेचर में चेंज लाना, सब्सटेंस सब चेंज कर रहे हैं, उसको कहते हैं परिवर्तित करना उस चीज़ को। जिलॉट आपको पता ही है, कट्टरपंथी होता है। निर्वाणा आपको पता ही है। A transcendent state in which there is neither suffering, desire nor sense of self, मतलब निर्वाण प्राप्त करना जिसके अंदर खुद के लिए कोई सेंस ना हो, सफरिंग ना हो, डिज़ायर कोई ना हो, ठीक है ना, ऐसी एक स्टेट होती है, उसको हम लोग कहते हैं। नेक्स्ट है एम्बिग्यूअस। क्या है एम्बिग्यूअस का मतलब क्या होता है? One ambiguous, open to more than one interpretation, not having one obvious meaning, जिसकी एक मीनिंग ना हो, अनक्लियर हो मीनिंग उसकी, या कई सारी मीनिंग हो। नेक्स्ट है cortex, the outer layer of the cerebrum. Cerebrum का जो बाहरी हिस्सा है, ये पार्ट का ब्रेन है वैसे, composed of folded grey matter, जो कि फोल्डेड मतलब फोल्ड वे में होता है, ग्रे कलर का होता है। Plays an important role in the consciousness, जो आपके कॉन्शियसनेस, याद रखना कॉर्टेक्स आपकी कॉन्शियसनेस से रिलेटेड होता है और सेरेब्रम से कॉन्शियसनेस होती है। नेक्स्ट है स्पेक्ट्रे। क्या है फ्रेंड्स? स्पेक्ट्रे। स्पेक्ट्रे का मतलब ये होता है something widely feared as a possible dangerous occurrence. Spectre मतलब ये होता है कोई ऐसी चीज़ जो वाइडली डराई, मतलब उससे डरा जा सकता है कि एज अ पॉसिबल, जिसके कॉन्सिक्वेंसेस बड़े डेंजरस हो सकते हैं। स्पेक्ट्रे है, ठीक है ना, एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये डेंजर होगा, ठीक है ना।
चलो नेक्स्ट क्या है, कडगल, कडल, कजल, कजल, सी यू डी, कजल क्या कहते हैं, cudgel. A short thick stick used as a weapon, उसको हम लोग कजल कहते हैं, कहते हैं कजल ले आओ, उसको पीट डालें, कजल। नेक्स्ट प्रीडायलेक्शन। प्रीडायलेक्शन का मतलब होता है a bias in favour of something. Predilection किसी भी चीज़ के फेवर में होना, उसके लिए बायस होना, बस सिंपल प्रीडायलेक्शन का मतलब ये होता है, इसको प्री मतलब पहले से ही वो डायलेक्शन है, उसका उस तरफ इलेक्शन है, मतलब प्री पहले उसी तरफ इलेक्शन है तो वहीं जाएगा। ऐसा ट्रिक से बना सकते हो कुछ भी, प्री डायलेक्शन इलेक्शन ऐसे करके। नेक्स्ट क्या था देखो, कॉन्डिडेट। कॉन्डिडेट का मतलब क्या होता है, a person who is applies for a job और is nominated for election. Candidate, candidate, हमको लगता है कैंडिडेट होगा ये। चलो नेक्स्ट देखते हैं। इम्पॉर्च्यून। इम्पॉर्च्यून का मतलब होता है to harass someone persistently to do something. Importune का मतलब ये होता है टू हैरेस समवन, किसी को हैरेस करना, परसिस्टेंटली पूरा हैरेस करना उसको, मतलब कंटिन्यूटी में हैरेस करते रहना, टू do something, कुछ कराने के लिए, to harass someone persistently to do something, importune उसको कह सकते हैं। नेक्स्ट है मैक्सिम। मैक्सिम का मतलब ये होता है एक शॉर्ट स्टेटमेंट जो एक जनरल ट्रुथ आपका बताता है। मैक्सिम, ये मेरी तरफ से मैक्सिम है, एक शॉर्ट स्टेटमेंट है जो इसमें हम जनरल ट्रुथ अपना एक्सप्रेस कर रहे हैं, ठीक है ना। देखो यहाँ पे जो आता है इसमें हम लोग जल्दी जल्दी चलेंगे। जजमेंटल आपको पता है, जजमेंटल का मतलब हैविंग और displaying an overly critical point of view, judgmental है हम। नेक्स्ट है to extort, obtain something by force, threat और अदर अनफेयर मीन। कुछ भी पाना फोर्स से, थ्रेट से और अनफेयर मीन से कुछ पाना, उसको कहते हैं टू एक्सटॉर्ट, ठीक है ना, टू एक्सटॉर्ट। सिनोनिम्स आपको पता है, नोटोरियस जो नॉटी होता है, बैड एक्ट करता है, यूनिवर्सल आपको पता ही, belonging to all part of the world. Optimist का मतलब ये होता है one who tends to take a hopeful view of life, life को वो बहुत अच्छे से जीता है और लाइफ के प्रति उसका जो देखने का नज़रिया है वो बहुत ही ज़्यादा ही होपफुल है, होप भरा है। बैरोमीटर आपको पता ही है, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेज़र करता है इंस्ट्रूमेंट। डायग्नोस का मतलब होता है determine the nature of disease, disease किस तरीके का है, क्या नेचर है उसका, वो डायग्नोस करता है। नॉक्चुर्नल का मतलब ये होता है जो रात में अकर होता है, जो रात में होता है वो सारी चीज़ें। क्रोनोलॉजिकल का मतलब होता है arrangement in order of occurrence, कैसे कोई चीज़ हो रही है उसका एक अरेंजमेंट, पहले ये होगा फिर ये होगा फिर ये होगा, ऐसे इसको कहते हैं क्रोनोलॉजिकल। जेनेटिक्स आप सबको पता है, साइंस ऑफ हेरिडिटी कहते हैं। इलोप का मतलब क्या होता है, to run away with a lover, इसको याद करने का बहुत सही तरीका है, to run away with a lover. Elope, elope का मतलब ये होता है इलोप हुई गई किसी लवर के साथ, है ना, ऐसे तरीके से याद कर सकते हैं इलोप। फिर आता है मॉडरेट। मॉडरेट का मतलब होता है average in amount, intensity, quality और डिग्री, मतलब मॉडरेट, मॉडरेट वे में है, मतलब अरे तो पता है यार, मतलब क्या बताएं, यही पढ़ के टाइम वेस्ट होगा। Average in amount, intensity, quality और डिग्री, ये मॉडरेट कह सकते हैं। फिर क्या है, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, स्वीट शॉप मतलब a factory where workers are employed at very low wages for long hours and under poor condition, उसको कहते हैं sweets shop. <coughs> Sorry, sweet shop का मतलब ये नहीं होता है कि वो कोई मिठाई की एक दुकान है, उसका मतलब ये होता है ऐसी जगह जहाँ पे लो वेजेस पे वर्क किया जाता है, कंडीशंस भी वहाँ, कंडीशन मतलब वर्किंग कंडीशंस वहाँ पुअर है, ठीक है ना। नेक्स्ट है फ्लॉट सैम। नेक्स्ट देखो जल्दी देखो, फ्लॉट सैम। फ्लॉट सैम का मतलब क्या होता है? Things that have been discarded as worthless. Flotsam का मतलब ये होता है कि things that have been discarded, वो सारी चीज़ें जिन्हें हटा दिया जाता है, डिस्कार्ड कर दिया जाता है वर्थलेस मान के, जिसकी कोई मतलब नहीं है, कोई यूज़ नहीं है। मैनिफेस्टेशन आपको पता ही हुआ है, becoming apparent clear through the appearance of symptoms. किसी भी चीज़ के सिम्टम्स पे अपेरेंट क्लियर होना उस चीज़ का, किसी भी चीज़ पे क्लियरली होना, क्लियर होना उस चीज़ पे एकदम आप वैलिड होना, मैनिफेस्ट कहते हैं। चैफे आपको बताया गया ऊपर, rub a part of the body to restore warmth and sensation, chafe cafe इस तरीके से। डिटेंशन सेंटर आपको पता ही है, punishment kept in school after hours. Geyser, geyser आपको पता ही है, हॉट स्प्रिंग वाला है, इसको पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। तो डिनोमिनेट करना, चलो गीज़र बता देते हैं। ये एक तरीके का हॉट स्प्रिंग है जिसमें पानी इंटरमिटेंटली बॉयल करता रहता है, pushing a tall column of water and steam into the air. मतलब एक हॉट स्प्रिंग होता है जिसमें पानी जो है वो उबलता रहता है, pushing a tall column of water, ऊपर की तरफ पानी छिछल छिछलता रहता है, क्या कहते हैं उसको, उछलता रहता है हल्का हल्का, और स्टीम्स निकलती रहती हैं एयर के अंदर। फिर नेक्स्ट है ट्रिवियलाइज का मतलब ये होता है make something, make something seem less important, कम इंपॉर्टेंट मानना, सिग्निफिकेंट कम मानना, ट्रिफलिंग ज़्यादा, अ, कम मानना। फिर आता है ओबाइसेंस। ओबाइसेंस का मतलब ये थोड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड पड़ जाता है, obeisance, a gesture expressing respect such as a bow. Obeisance मतलब ओबे करना, ठीक। नेक्स्ट क्या आता है, नेक्स्ट है दोस्तों हम लोगों के सामने टू स्लैम। स्लैम का मतलब क्या होता है, शट डोर। डोर जब हम लोग बंद करते हैं तो आप लोग किसी कार्टून शो में कभी देखा होगा, जैसे डोर बंद किया उनको लिख के आता है साइड में slam. To shut a door, window और लिड फोर्सफुली और लाउडली, ठीक है ना। एपिसोड आपको पता ही है। अंडर प्ले का मतलब क्या होता है, represent something as being less important than it really is. Under play करने का मतलब ये होता है जो किसी की वैल्यू ज़्यादा है बट आप उसकी वैल्यू कम करते हो, लेस इंपॉर्टेंट मानते हो, उसको अंडर प्ले करते हैं, रिप्रेजेंट करते हो उस, मतलब किसी चीज़ को रिप्रेजेंट करना है इंपॉर्टेंट बट आप अनइम्पॉर्टेंट रिप्रेजेंट करते हो या कम इंपॉर्टेंट रिप्रेजेंट करते हो, इस तरीके से। नेक्स्ट क्या है, इम्यूलेट। इम्यूलेट का मतलब ये होता है मैच और surpass a person by imitation, same copy. Imitate देखो सॉरी, जब आप मैच करते हो, सरपास करते हो इमिटेशन के द्वारा, इमिटेशन का मतलब क्या होता है, सेम कॉपी जैसा, एकदम डिट्टो कॉपी जैसा। इमिटेट का मतलब होता है कॉपी करना और इम्यूलेट का मतलब ये होता है जब आप किसी भी चीज़ की कॉपी करते हो।
मैच करना इमिटेशन करके, इम्यूलेट मतलब सेम मीनिंग ये कह सकते हो। नेक्स्ट है इनेप्टीट्यूड। इनेप्टीट्यूड का मतलब ये होता है लैक ऑफ स्किल, स्किल की कमी होना। इनेप्ट हैं आप, इनेप्ट हैं, अभी आपके अंदर इतना एटीट्यूड है नहीं, इनेप्ट हैं अभी आप, ये तो याद हो जाएगा। To enrol, to officially register, to expose करना, to reveal. Matinee, a cinema show held in the afternoon, matinee show होता है। एक्वेटिक पता है। प्लेगियरिस्ट आपको पता है। प्लेगियरिस्ट का मतलब ये होता है a person who steal the writing of other, जो दूसरों की राइटिंग को स्टील करता है, चुरा लेता है, उसको प्लेगियरिस्ट कहते हैं। लेक्सिकोग्राफर का मतलब होता है जो डिक्शनरी को कंपाइल करता है, जो डिक्शनरी को कंपाइल करता है, ये वाला। One who compiles a dictionary उसको कहते हैं lexicographer. Someone not fit to be chosen, ऐसा व्यक्ति जो फिट नहीं है कि उसे चूज़ किया जाए, उसको कहते हैं इनएलिजिबल। क्या कहते हैं? इनएलिजिबल। नेक्स्ट आता है मेटलर्जी। क्या आता है? मेटलर्जी। मेटलर्जी का मतलब होता है art of working with metals के द्वारा। आसान था। कांग्रेगेशन का मतलब ये होता है gathering at religious place, easy है। अवेयर ये तो आपको बताने की जरूरत ही नहीं, बर्ड्स जहाँ केप्ट की जाती हैं, ठीक है ना। फ्रेट्रीसाइड का मतलब ये होता है the act of killing one's own brother and sister, खुद के ब्रदर और सिस्टर को किल करना। क्या करना? Killing. The act of killing one's own brother और सिस्टर, उसको कहते हैं फ्रेट्रीसाइड्स। फ्रेट्रीसाइड लीज पे लेने का मतलब ये होता है लीगल एग्रीमेंट होना, जिसमें ये अलाउ किया जाता है कि आप उस बिल्डिंग को इस्तेमाल कर सकते हो लंबे पीरियड के लंबे समय तक, और usually return of for rent, आप उसका रेंट भी देंगे, लीज पे दिया है, ठीक। फिर कहते हैं अकम्प्लिस। अकम्प्लिस का मतलब क्या होता है? अकम्प्लिस मतलब ये होता है a person who helps another to commit a crime, दूसरों को क्राइम करने में मदद करना, उसको अकम्प्लिस कहते हैं, ठीक। मोनोथीस्ट क्या होता है? A person worship only one god. Monotheist का मतलब मोनो मतलब सिंगल, थीस्ट का मतलब गॉड को मानने वाला, एक गॉड को मानने वाला। फेटलिज्म का मतलब ये होता है submission to all that happens as inevitable, अपरिहार्य। फेटलिज्म, फेटल होता है उस तरीके से, मतलब नुकसानदेह वाला, जिसे जिसकी कोई जिसे इग्नोर ना किया जा सके। फेटलिज्म मतलब क्या कह सकते हैं, submission to all that happens as inevitable. यार ये नहीं समझ में आ रहा है इस समय, मुझे याद नहीं आ रहा है, या तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना इसके बारे में। नेक्स्ट देखते हैं एफीमेराल। एफीमेराल आपने देखा, वेरी शॉर्ट टाइम, आप ही मेरे हैं तो आप बड़े कम समय के लिए। इस तरह गुलिबल आपने पढ़ा ही है, पर्सन जिसे ईजिली रिसीव किया जा सके, ट्रिक किया जा सके, जो बड़ा भोला हो। एटिकेट आपको पता है, स्पेलिंग देख लीजिएगा, E T I A T क्वे अटी, डबल टी होता है इसमें। फिर लास्ट के तीन बचे हैं दोस्तों। One who is in charge of museum, museum का इंचार्ज कौन होता है? क्यूरेटर होता है। कौन होता है? क्यूरेटर। क्यूरेटर कौन होता है? म्यूजियम का इंचार्ज होता है। एम्बेजलमेंट का मतलब होता है an act of misappropriation of money, जैसे कि ये देखो, an act of misappropriation of money मतलब जब पैसे की इधर उधर उल्टा सीधा सब काम होता है उसको कहते हैं क्या, ठीक है ना। क्या था? एम्बेजलमेंट। आप देख सकते हैं नीचे लिखा है एम्बेजलमेंट। इनफैलिबल का मतलब ये होता है जो one who can not make any mistake, जो कभी कोई भी एक मिस्टेक ना करता हो, कभी भी कोई मिस्टेक उससे उसके द्वारा नहीं कर की जा की गई होती है, उसको इनफैलिबल कहते हैं। दोस्तों ये सेशन आपको कैसा लगा बताइए कमेंट करके, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, आपके लाइक बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंस रखते हैं। सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भी ऐसे ही, और आपको जैसे भी चाहिए होंगे।